Welcome to my YouTube channel Learning with Dignity. My name is Garima. आज हम करेंगे class eighth English NCERT supplementary reader का लास्ट चैप्टर द कॉमेट टू। इससे पहले जो चैप्टर किया था कॉमेट वन, उसमें हमने देखा कि जो मिस्टर मनोज दत्ता हैं वो एक अमेचर साइंटिस्ट हैं जो शौकिया तौर पर वैज्ञानिक थे और उन्होंने एक नए कॉमेट की खोज की थी जिसका नाम कॉमेट दत्ता रखा गया था। दत्ता दा की इस कॉमेट की डिस्कवरी पर आईआईए ने कंफर्मेशन दिया। आईआईए यानी इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स ने कंफर्म किया और इस पर एक साइंटिस्ट ने आर्टिकल लिखा जिस पर रोक लगाई मिस्टर जॉन मैकपर्सन ने और उन्होंने एक सीक्रेट कॉन्फ्रेंस बुलाने का सोचा। तो इसे क्यों करा गया, इसको हम इस चैप्टर में आगे कंटिन्यू करेंगे। Datta da is invited to the secret conference. उस सीक्रेट कॉन्फ्रेंस में दत्ता दा को भी इन्वाइट किया गया। How to change the course of comet Datta is the scientist hidden agenda. Datta da and the defence adviser become close friends and share a secret. और इस कॉन्फ्रेंस के बाद दत्ता दा और जो डिफेंस एडवाइज़र थे मिस्टर जॉन मैकपर्सन, वो एक गहरे दोस्त बन गए और उन्होंने अपने कुछ सीक्रेट शेयर करे। First part, by the time they finish their deliberation, यहाँ दे रेफर किया गया है सर जॉन मैकपर्सन को और डॉक्टर जेम्स को। जब उन्होंने अपना विचार विमर्श, अपनी बहस ख़त्म करी तो सर जॉन ने उनको होटल में छोड़ दिया जो कि रीजेंट स्ट्रीट पर था। रात के एक बजे थे। There was hardly any crowd on the street, but when James looked up from his window, a star-studded night sky greeted him. गली में बिल्कुल भीड़ नहीं थी, लेकिन जेम्स ने जब अपनी खिड़की के बाहर देखा तो सारा आकाश तारों से ढका हुआ था। Somewhere amongst these stars was Comet Datta heading for a collision with the earth. और इन्हीं में से दूर कहीं से सितारों में से ही एक कॉमेट दत्ता जो पृथ्वी की तरफ बढ़ता हुआ आ रहा था और टकराने वाला था। It was hard to believe the calamity of the future on such a peaceful night. और ये विश्वास करना बहुत मुश्किल था कि इतनी शांत रात में कोई विपदा आने वाली है भविष्य में। For a moment James wondered if he had done his sums right. और एक क्षण के लिए तो जेम्स भी आश्चर्यचकित रह गया था कि क्या उसकी गणना जो है, जो उसने कैलकुलेशन की है, वो सही है या नहीं। Whatever doubt James may have had about Sir John's efficiency were quickly dispelled. और जो भी कोई शक था जेम्स को सर जॉन की कार्यकुशलता को लेकर, वो जल्द ही दूर हो गया। When he reported for the conference, जब उसने कॉन्फ्रेंस को रिपोर्ट किया, and found all the expert listed by him were there, और जितने भी एक्सपर्ट उसकी लिस्ट में थे वो वहाँ पर मौजूद थे। Astronomers, computer scientist, nuclear physicist, space technologist, biologist, all were there. जितने भी एक्सपर्ट को दुनिया भर से बुलाया गया था वो सभी वहाँ पे मौजूद थे। And as Sir John's special invitee was present, the man who had started it all, Manoj Datta. और सर जॉन ने स्पेशली आमंत्रित किया था एक ऐसे आदमी को जिसने ये सब शुरू किया था, जिनका नाम था मनोज दत्ता यानी दत्ता दा।
The conference lasted one week. जो कॉन्फ्रेंस था, जो सम्मेलन था, वो लगभग एक सप्ताह चला, लेकिन वो पूरा टोटल कवर ऑफ सीक्रेसी यानी गुप्त रहा। First the expert checked and rechecked James Forsyth's calculation. सबसे पहले एक्सपर्ट ने अच्छी तरह से उनकी कैलकुलेशन को जांचा और फिर बार-बार जांचा गया। The latest observation of comet Datta, और जो ताज़ा ऑब्जर्वेशन की गई, ता-, ताज़ा ऑब्जर्वेशन का मतलब नई गणना की गई कॉमेट दत्ता को लेकर, was right. There was no escape from the direct hit predicted by him. और जेम्स सही था, वैज्ञानिक इस नतीजे पर पहुँचे कि कॉमेट अर्थ से सीधा-सीधा टकराएगा और इससे बचा नहीं जा सकता। There was a small chance that the comet may just graze the atmosphere of the earth and not collide. तो बहुत कम ही ऐसी संभावना थी कि जो धूमकेतु है, जो कॉमेट है, केवल ज़मीन के वायुमंडल को खरोंच कर निकल जाए और नुकसान ना पहुंचाए। In that case the loss of life and property would be not be total. और अगर इस तरह ये हुआ तो ऐसी हालत में जान माल का पूरा पूरा नुकसान नहीं होगा, यानी जो प्रॉपर्टी है और लोगों की लाइफ है उसका पूरा तरह से नुकसान नहीं होगा। But this slight respite was hardly assuring enough for taking no action. लेकिन ये जो थोड़ी सी रेस्पाइट मीन्स होता है आराम, ये थोड़ा सा आराम जो था वो इस बात के लिए काफ़ी नहीं था कि कोई एक्शन ना लिया जाए। Having decided that some action was needed, और उन्होंने निश्चय किया कि हमें कुछ एक्शन लेने की ज़रूरत है। What form should it take, लेकिन वो एक्शन क्या हो सकता है? The expert dismissed defensive measures like living in underground bunkers. जो अनुभवकारी थे, जितने भी वैज्ञानिक थे, उन्होंने डिफेंसिव मेजर को मना कर दिया। डिफेंसिव मेजर होते हैं रक्षात्मक कदम, उन्होंने सबको अस्वीकार कर दिया, जैसे कि वो अंडरग्राउंड बंकर्स में रहें। It was simply not a practical proposition, क्योंकि उनके हिसाब से ये बिल्कुल भी प्रैक्टिकल नहीं था। So the only course was to take offensive action. इसीलिए उन सब वैज्ञानिक ने डिसाइड किया कि वो ऑफेंसिव एक्शन ही कर लेंगे और इसी बात का फैसला तय हुआ। यानी अब जो कॉमेट दत्ता है उसके लिए एक ऐसा पाथ बना दिया जाए, एक पुश किया जाए जिससे वो अपने रास्ते से थोड़ा सा मुड़ जाए। थोड़ा सा मुड़ेगा तो हो सकता है कि वो, अ, टकराए ना अर्थ, अर्थ से। The expert calculated that a bulk of destructive nuclear available on the earth would be needed to achieve this mammoth task. Mammoth task का मतलब है बहुत बड़ा टास्क, और ये कैसे किया जा सकता था? ये न्यूक्लियर पावर के द्वारा किया जा सकता था। तो सारे के सारे एक्सपर्ट ने अनुमान लगाया कि इस पृथ्वी पर कितना न्यूक्लियर पावर प्रेजेंट है और उसके चलते ही वो, अ, इस टास्क को कंप्लीट कर सकते हैं, इस टा-, टास्क को अचीव कर सकते हैं।
A gigantic nuclear explosion suitably placed, suitably directed and suitably timed could do the trick. और एक बहुत बड़ा जाइगेंटिक होता है, बहुत बड़ा न्यूक्लियर एक्सप्लोजन, एक विस्फोट उन्होंने करने की सोची जिससे कि वो सही जगह पर उसे रखें या फिर सही डायरेक्शन में सही समय पर रखें, तो ऐसा करना पॉसिबल था। वो कॉमेट को डिस्ट्रक्ट कर सकते थे, डिफ्लेक्ट कर सकते थे। This could be done by placing the nuclear payload in a spaceship, sending it to the intercept the approaching comet and detonating it by the remote control. तो ऐसा कैसे किया जा सकता था? न्यूक्लियर पेलोड को स्पेसशिप में रखकर भेजा जाए और जो कॉमेट है उसे रोकने के लिए कोशिश की जाए, और ये किया जा सकता था बहुत बड़े न्यूक्लियर विस्फोट से, जिसको रिमोट कंट्रोल की सहायता से हैंडल किया जाता। Success or failure, secrecy must be preserve. अगर सफलता मिलती है या फिर असफलता मिलती है, इसे पूरी तरीके से प्रिजर्व रखना, गुप्त रखना ज़रूरी है। Finally, a timetable was drawn up for a operation which was code name Project Light Brigade. तो फाइनली एक टाइम टेबल बना लिया गया ऑपरेशन का कि कौन कौन सी डेट पे क्या क्या करना है, और उसका कोड नेम दे दिया गया Project Light Brigade. The important, the important dates in it were, तो मुख्य जो डेट्स थी वो क्या क्या थी? 10 अक्टूबर, 15 नवंबर और दिसंबर 15। तो 10 अक्टूबर को उन्होंने क्या करने का सोचा? Dispatch a spacecraft with a payload unless by then the comet is already destroyed by natural causes or has changed its path due to the unforeseen reason. तो इन्होंने ये सोचा कि जो स्पेसक्राफ्ट है उसको डिस्पैच किया जाए पेलोड के साथ, लेकिन हो सकता है तब तक कॉमेट जो है ऑलरेडी डिस्ट्रॉय हो जाए नेचुरल कॉज यानी प्राकृतिक कारणों की वजह से, या फिर उसका रास्ता बदल जाए कुछ ऐसी चीज़ों से जो हमने पहले कभी देखी ना हो। अनफॉरसीन का मतलब होता है जो पहले ना जाना जा सके या जो पहले ना देखा जा सके। इन कारणों के कारण हो सकता है वो अपना रास्ता बदल दे। नवंबर फिफ्टीन, नवंबर फिफ्टीन रॉन्डिवू। रॉन्डिवू होता है, ये जो स्पेलिंग लिखी है इसे रॉन्डिवू प्रोनाउंस करते हैं और इसका प्रोनाउंसिएशन रॉन्डिवू होता है, उसका अर्थ होता है मीटिंग प्लेस यानी मिलने का स्थान। रॉन्डिवू विद द कॉमेट, तो मिलने का स्थान जो कॉमेट का है, and the detonation of the payload, और जो पेलोड है यानी जो इक्विपमेंट्स थे जिसमें न्यूक्लियर, न्यूक्लियर पावर भरा गया था उसको नष्ट करना, डिटोनेट करना। तो किस तरह से उसका विस्फोट किया जाता ये देखना था, तो उसको भेजा जाता और वो कॉमेट को डिस्ट्रॉय कर देता। December 15, if the experiment failed this was the day the comet would hit the earth. तो अगर ये एक्सपेरिमेंट फेल हो जाता तो वो ये वही दिन था जिसमें कॉमेट जो है, धूमकेतु जो है वो अर्थ की तरफ आता और अर्थ को हिट कर देता, टकरा जाता और अर्थ ख़त्म हो जाती। If it succeeded this was the day the comet would pass by the near but safe distance. लेकिन अगर यही एक्सपेरिमेंट सफल हो जाता तो ये वही दिन था जब कॉमेट पास से गुजर जाता और सुरक्षित दूरी से निकल के चला जाता और कोई भी हार्म नहीं पहुंचाता अर्थ को।
The success of the experiment depending on how massive the comet was. और जो हमारी सफलता थी एक्सपेरिमेंट की, वो इस बात पर निर्भर करती थी कि जो कॉमेट है, धूमकेतु है, वो कितना मैसिव यानी कितना बड़ा है। नोबडी कुड एस्टिमेट, कोई भी इसका अनुमान नहीं लगा सका। Everybody hoped that it was not very massive. हर कोई यही आशा करता था कि एक ज़्यादा बड़ा ना हो। Do you think we will succeed? Datta asked Sir John Macpherson for his opinion. तो सर जॉन मैकपर्सन से दत्तादा ने पूछा कि क्या आपको लगता है कि हम सफल होंगे? During the week the two had developed considerable affinity for each other. इस हफ्ते वो दोनों एक अच्छे दोस्त बन गए थे, काफ़ी करीब आ गए थे और उनको एक दूसरे की बातें समझ में आने लगी थी। Mister Datta, I will give you an honest answer. तो सर जॉन मैकपर्सन ने कहा कि दत्ता जी, मैं आपको एक बहुत ऑनेस्ट आंसर, ईमानदारी वाला उत्तर दूंगा, बहुत ईमानदारी से। I am not buying any Christmas present till December fifteen. क्योंकि उनको भी कोई श्योरिटी तो थी नहीं, इसलिए उन्होंने सिर्फ यही उत्तर दिया कि मैं पंद्रह दिसंबर तक कोई भी क्रिसमस प्रेजेंट नहीं खरीदूंगा। Datta the tour the British Isles for two week after the conference. Conference के बाद वो दो हफ्तों तक ब्रिटिश आइसल्स का टूर यानी वहाँ पे घूमते रहे। And he had a pleasant time visiting observatories and exchanging views with amateur as well as the professional astronomers. और वो लोगों से मिलते रहे और अमेचर साइंटिस्ट से भी मिलते रहे, प्रोफेशनल एस्ट्रोनॉमर से भी मिलते रहे और अपने व्यूज़ एक्सचेंज करे और उन्होंने एक अच्छा समय वहाँ पे बिताया। On his return he was greeted by the inevitable vast crowd of friends. और जब वो वापस आए तो इनएविटेबल यानी एक बहुत बड़ी भीड़ थी दोस्तों की, सोशल लीडर यानी जो सामाजिक नेता थे, स्टूडेंट्स और unusual student and usual hangers on. Loaded with garland and bombarded by questions from the press, he show how made his way to the waiting car. और जहां उनका कार इंतज़ार कर रही थी, वहां जाते वक्त बहुत सारे लोगों ने उनको मालाएं पहनाई, पत्रकारों ने उनसे बहुत सारे सवाल पूछे। तो ये तो हो गया इसका फर्स्ट पार्ट। इसका सेकंड पार्ट आपको जल्दी मिलेगा। और कैसा लगा कमेंट सेक्शन में मेंशन करिए और पसंद आए तो लाइक का बटन जरूर दबाइए। And please don't forget to subscribe my channel. Thank you so much.
पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।